गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स पांचवी कलास में हिंदी सब्जेक्ट हम कर रहे हैं जिसका हमारा चोथा लेसन है समझदार लोमडी इस काहने में हम देखते हैं कि एक बुढ़ा सेर जो अपने बुढ़ापे के कारण और लकवे की बिमारी के कारण जो सिकार करने में ऐसमर्थ है प्रंतु सेर एक उपाय सोचता है सेर अपने पास खरगोष को बुलाता है और खरगोष से क्या कहता है कि वह अभी मरने वाला है और मरने से पहले वह एक भला काम करना चाता है वह है लोमडी को लोमडी जो कि इस पहाड़ी के दूसरी तरफ रहती है तो सेर लोमडी को अपनी गुफा रहने के लिए देना चाता है तो ये कहकर सेर लुढक जाता है खरगोस भोला होता है और खरगोस क्या सोचता है कि सेर मर गया है खरगोस सेर का ये काम करना चाता है सेर की आखरी इच्छा पूरी करना चाता है और वह सेर का समाचार लेकर लोमडी के पास जाता है तो बच्चो जब खरगोस लोमडी के पास पहुंसता है तो लोमडी खरगोस को देखकर उसको खान के लिए पकड़ती है लोमडी भी एक मासाहरी जीव है लोमडी क्या है मासारी जीव से और भी मासारी जीव होते हैं मास खाते हैं खरगोस कैसा है, खरगोस साकारी है, हरी हरी घास, पतियां आदी खाकर अपना पेट भरता है, तो जब खरगोस लोमडी के पास पहुंचता है, तो लोमडी उसे खाने के लिए पकड़ लेती है, परंतु जब खरगोस लोमडी से पूरी कहानी पूरी बात बताता है, तो लोमडी और खरगोस सेर की गुफा के पास पहुंचते हैं तो देखते हैं कि सेर मरा पड़ा था लोमडी खुशी से फूला नहीं समाई जब उसने देखा कि सेर मरा पड़ा है तो लोमडी बहुत खुश होती है खुशी से फूला नहीं समाना बहुत खुश होना लोमडी खु तो सेर को देखते ही लोमडी के मुँं में पानी आ गया, तो जो ही लोमडी सेर की तरफ बढ़ी, तो लोमडी तो एक चालाग जी होता है, बच्चों लोमडी क्या होती है, लोमडी बहुत चालाग होती है, तो जैसे ही लोमडी सेर की तरफ बढ़ी, तो लोमडी को कुछ खरगोस भहिया, सेर महराज कब मरे? लोमडी ने खरगोस से क्या पुछा? खरगोस भहिया, सेर महराज कब मरे? उन्हें मरेवी कितना समय हो गया है? खरगोस ने का लोमडी भहन इन्हें मरेवी ते केल दो घंटे हो गए हैं. लोमडी ने कहा कि फिर तो मैं चलती हूँ, फिर तो सेर माराज को ही यहीं रहने दो। खर्गुष यह सुनकर बड़ा हरान हुआ। खर्गुष ने का क्यों बेन। अब तो तुम यहीं रो। यह गुफा तुम्हारी है। लोमडी ने कहा नहीं सेर माराज अभी मरे नहीं है। तभी तो यह गुफा भी उनकी है। खरगोश को फिर हरानिय उन्होंने कहा कि तुम्हें कैसे पता कि अभी सेर माराज नहीं मरे हैं तो लोमडी तो चालाग थी लोमडी क्या देखना चाहती थी लोमडी ये देखना चाहती थी कि सेर वास्तों में मर चुका है या मरने का नाटक कर रहा है तो लोमडी ये सब जाचना चाती थी और इसलिए लोमडी ने खरगोश से ऐसे बातें कहीं लोमडी ने क्या कहा कि जब इतना बलसाली बलसाली ताकतवर जब इतना ताकतवर जानवर जब मरता है तो मरने के लगबग तीन गंटे बाद तक उसकी पूंच हिलती रहती है यह कहती है तो सेर अपनी पूँच को हिलाने लगता है क्योंकि सेर यह जताना चाहता है ना कि वो मर गया है और लोमडी ने क्या खा था कि मरने के तीन घंटे बाद तक पूँच हिलती रहती है तो सेर यह दिखाने के लिए कि वह मर चुका है सेर अपनी पूँच को हिलाने ल मरने के बाद तो सरीर शितर हो जाता है तो इसलिए लोमडी भी अपने बच्चों के साथ वहां से भाग जाती है और खरगोस भी वहां से भाग जाता है तो बच्चों इसी परकार लोमडी ने अपनी बुध्धी से काम लिया चालाकी से काम लिया और उसने अपने साथ अपने बच्चों और खर्गोस की भी जान बचा ली सेर जो की बड़ी चालाकी से लोमडी को अब उसके बच्चों के साथ और खर्गोस को भी जो अपने जाल में फासाना चाता था उन्होंने अपने पास बुला कर खाना चाता था प्रंतु लोमडी ने और चाला की से काम लिया और अपनी बुद्धी मता से काम लेकर लोमडी ने खरगोस की भी जान बचाए और अपने बच्चों की भी अपनी भी जान बचाए इसलिए इस कहानी का क्या नाम है समझदार लोमडी तो बच्चों हमें भी कोई भी काम करने से पहले पूरी तरह से सोच विचार करना चाहिए यही इस कहानी से हमें सिख्षा मिलती है ठीक है?